हम लोगे इस नहीं कविता सीखेंगे इस कविता का नाम है पाँच बदर किती बता बत अच्छा बच्छो यह पता हो बतके किसने किसे ने की है अच्छा बताओ वो कहां रहती है पानी में तो आज हम लोग कवीदा करेंगे मेरे पांच बतक ठीक है अब मैंने आपको चो कवीदा सिखाएंगी उसको घ्यान से समझना ठीक है बहुत ही अच्छी कवीदा है ठीक? वो लोग मेरे पांच बतक थे आप चैको यहां पर हमारे पांच बताँ कोन कोन सी है एक, यह दो, यह वाली तीन, यह वाली चार और यह वाली कितनी हो गई? पांच बत कर कितनी हो गई? अब जैन सुछों ने क्या मेना दिया है? तलाँ बतक कहा रहती है? पानी मेरा दी है तो तुम्होंने पानी बना दी है अब यह बतर कि अहाँ गई अब यह क्या कर दे है तेहर नहीं है तो चलो बच्छे बोलो मेरे पांच बतर थे चोच गई नीचे तो पूच गई ऊपर अब एक बदक उड़ गई गी अब बच्चों बताओं अब कितने बचे बताओं? चार कैसे गिनते हैं? एक, दो, तीन, चार इतने रहे हो? चार तो बच्चों बोलो मेरे चार बताओं थे पानी में तैर रहे थे चोच गई नीचे तो पूच गई ओ पूच गई नीचे तो पूच गई उपर फिर क्या हुआ बच्छो बच्छो ये बदक है वो बुल गई अब बच्छो बताओ मैं पार कितने बदक बचे है इस गौन-गौन से एक डो और ती अब हम तीन बदक को साथ करेंगे बोलो मेरे तीन बदक थे मेरे तीन बदक थे पानी में तैर रहे थे चोच गई नीचे तो पूच गई ऊपर चोच गई नीचे तो पूच गई ऊपर अब आगे क्या हुआ बच्छो बचो अब बचओ मैं एक बदक है उडगाई आप अब कितने बदक रहे दे आब आहरे अब आजी बचे रखे दो एक औरे तो अब बोलो, मेरे दो बतक थे, पानी में तैर रहे थे, चौच गई नीचे तो कूच गई उपर, चौच गई नीचे तो कूच गई उपर, अब एक बता फिर से, तो कूच गई बतक थे, पानी में तैर रहे थे, चौच गई नीचे तो कूच गई उपर, चौच गई नीचे तो कूच गई उपर, चौच गई नीचे तो कॉच गई już bagusपर, पर क्या हुआ रहे? एक लए, एक लए